हेलो दोस्तों, welcome to cafeIAS। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे डिटेल में इंग्ला, इंडिया और Bangladesh के रिलेशंस आपस में कैसे हैं, वो किस तरह से इवॉल्व हुए हैं और करंट सिचुएशन क्या है। ठीक है, ये आपके आईआर के टॉपिक के, टॉपिक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, prelims में इसके लिए India Bangladesh की trade पोजीशंस क्या हैं, वेरियस ट्रीटीज कौन सी हुई हैं, रेल लिंक्स कौन से हैं, पोर्ट्स कौन से हैं, ट्रेन्स कौन सी चलती हैं और Bangladesh के साथ बॉर्डरिंग इंडियन स्टेट कौन से हैं, और भी एक आध दो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो मैंने बोल्ड कर रखे हैं, वो आपको स्पेसिफिकली पता लग जाएंगे इस वीडियो में। इसके साथ साथ अगर हम Mains की बात करें तो we need to focus on development क्या है, वेरियस एस्पेक्ट क्या है डेवलपमेंट के, और India Bangladesh के ओवरऑल रिलेशनशिप किस तरह से रहे, इवॉल्व हुए हैं, और सिक्योरिटी कंसर्न्स क्या हैं, और India Bangladesh, Bangladesh India के लिए किस तरह से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पोटेंशियल क्या है, वो सारा इसमें आपको मिल जाएगा। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए लेट्स बिगिन। देखिए, रिलेशनशिप को समझने से पहले हमको यह समझना पड़ेगा इंडिया और बांग्ला, Bangladesh की history क्या रही है, यानी Bangladesh की history को अगर हम ब्रीफली समझें उसके बाद हम India Bangladesh के रिलेशंस Phases में हम बात कर सकते हैं। तो let's first understand the history of Bangladesh. देखिए, 1947 में जो मॉडर्न Bangladesh है उसकी बॉर्डर एस्टेब्लिश हो चुकी थी। अब आप बहुत सारे लोग आप ये कहेंगे कि ये तो Bangladesh तो एग्जिस्ट ही 1971 में हुआ था। देखिए, Bangladesh as a as an independent nation 1971 में एग्जिस्टेंस में आया, लेकिन after the division of India in 1947 क्या हुआ, एक पाकिस्तान बना, दूसरा इंडिया बना। जो पाकिस्तान बना था उस टाइम में आज का पाकिस्तान और आज का Bangladesh दोनों इंक्लूडेड थे। ठीक है, तो वेस्ट पाकिस्तान है वो आज का पाकिस्तान है, और जो ईस्ट पाकिस्तान है वो आज का Bangladesh है। ये दोनों ही ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान पहले पाकिस्तान में थे 1947 में। ठीक है, और जो ईस्ट पाकिस्तान यानी जो Bangladesh है, that was created by dividing the Bangladesh of Bengal region of the India, यानी कि बंगाल को बाइफर्केट कर दिया गया। जो वेस्ट पार्ट आया वो इंडिया में आया, जिसको आज हम वेस्ट बंगाल, यानी इसलिए हम बंगाल को कहते हैं वेस्ट बंगाल, क्योंकि वो बंगाल का वेस्ट पार्ट है। और जो ईस्ट पार्ट गया था, ईस्ट बंगाल था, वो पाकिस्तान के कब्जे में गया था, जो बाद में 1971 में क्या बना, Bangladesh. ठीक है, अब क्या हुआ, 1947 के बाद जो ईस्ट पाकिस्तान था यानी बांग्ला पीपल थे, उनको वेस्ट पाकिस्तान द्वारा इक्वल ट्रीटमेंट नहीं दिया जा सक दिया जाता था। रिसोर्सेज के मामले में उनको डिग्निफाइड रिस्पॉन्स नहीं दिए जाते थे, उनको इक्वल कंसिडर नहीं किया जाता था, उन पर बहुत ही टॉर्चर भी किए जाते थे, उनको बहुत ही दोयम दर्जे का नागरिक समझा जाता था। तो इस वजह से क्या हुआ कि because the East Pakistan people were not treated at par with the West Pakistan people, तो क्या हुआ, this created a gulf between the East and West Pakistan. ठीक है, अब ईस्ट पाकिस्तान के जो लोग थे उनके मन में थोड़ा सा डिसकंटेंट आने लग गया, तो स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस के लिए वो एक मोमेंटम बनने लग गया डिकेड्स तक। ठीक है, और फिर उसके बाद क्या हुआ, देखिए, finally with the help of Indian military In the Bangladesh liberation war of 1971 Bangladesh has emerged as an independent nation. तो 1971 में Bangladesh लिबरेशन वॉर के द्वारा ये Bangladesh बन गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो मेन लीडर थे शेख मुजीबुर रहमान थे। शेख मुजीबुर रहमान की हैसियत Bangladesh में ऐसी ही थी जैसे आज हमारे देश में महात्मा गांधी की है, यानी फादर ऑफ नेशन समझे जाते हैं महात्मा गांधी। उसी तरह शेख मुजीबुर रहमान, ज़्यादातर पॉपुलेशन Bangladesh की उनको मानती है father of the nation of Bangladesh. तो उनकी लीडरशिप में Bangladesh ने अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी। मुजीब नगर एक जगह है, वहां पर 17 अप्रैल 1971 को प्रोविंशियल प्रोविजनल गवर्नमेंट की फॉर्मेशन हुई और पहले प्रेसिडेंट बने शेख मुजीबुर रहमान और पहले प्राइम मिनिस्टर थे ताजुद्दीन अहमद। अब देखिए, इक्वालिटी के लिए लड़े थे ये लोग, ह्यूमन डिग्निटी के लिए लड़े थे, अपने जस्टिस के लिए लड़े थे। तो जो फंडामेंटल प्रिंसिपल डिक्लेयर किए गए वो थे equality, human dignity and social justice. अब यहां से India Bangladesh को जो Phases हैं उनको समझना आसान होगा, ठीक है। अब देखिए, जैसे ही इंसेप्शन हुआ Bangladesh का 1971 में, तब से India Bangladesh के रिलेशंस थोड़े से कॉम्प्लेक्स रहे हैं, जो उसमें कोऑपरेशन भी रहा है, कंटेंशन भी रहा है, ठीक है। इंडिया ने Bangladesh के इंडिपेंडेंस में बहुत हेल्प की थी, तो जो फाउंडेशन है दोनों के बीच में रिलेशनशिप का, that is based on the mutual support, यानी कि फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग है। लेकिन दोनों कंट्रीज ने दोनों कंट्रीज के रिलेशन में बहुत सारे चैलेंजेस भी आए ओवर द ईयर्स, जैसे बॉर्डर डिस्प्यूट है, water river sharing river water sharing disputes हैं, माइग्रेशन की बात हुई थी, trade इम्बैलेंस है, ठीक है। इन सब चीज़ों ने दोनों के बीच के रिलेशनशिप को थोड़ा सा इम्पैक्ट किया, ठीक है। अब इसको फेज वाइज हम समझ लेते हैं। फेज में अगर हम बात करें तो पहला फेज आता है शेख मुजीबुर रहमान और अर्ली इंडिपेंडेंस फेज, यानी कि 1971 या 72 से माने 1975 तक। शेख मुजीबुर रहमान अवामी लीग के लीडर थे और जो कि सेकंड प्राइम मिनिस्टर बने। इससे पहले कौन थे? प्रेसिडेंट थे। इनको फादर ऑफ नेशन माना जाता है Bangladesh में। उन्होंने किस पर फोकस किया? अब सेकुलर बंगाली नेशनलिज्म में फोकस किया और लोगों के वेलफेयर के लिए काम किया, यानी सोशलिस्ट फ्रेमवर्क पे उन्होंने ध्यान दिया, जिससे कि वो कंट्री में democratic values of equality, democratic values of justice, secularism, इनको इनकॉर्पोरेट कर सकें, ठीक है। सो अगर India Bangladesh के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो ये बहुत अच्छा फेज था। जैसे कि इंडिया और Bangladesh के बीच में एक ट्रीटी हुई थी, Indo Bangladeshi treaty of friendship, cooperation and peace with India, which came into existence during this period only, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ कंट्री बहुत सारे चैलेंज भी फेस कर रही थी Bangladesh Bangladesh जैसे कि रेडिकल एलिमेंट में थोड़ा सा बढ़ रहे थे, इंसर्जेंसी हो रही थी उन रेडिकल एलिमेंट्स द्वारा, तो ये फेज मोस्टली इंडिया के लिए फेवरेबल था। अब आते हैं दूसरे फेज पे। वो दूसरे फेज में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हावी रही थी, वो प्रेसिडेंटियल प्रेसिडेंशियल रेजाइम्स मेनली रही थी और मिलिट्री कूप का ये ड्यूरेशन थी जो ऑलमोस्ट ट्वेंटी ईयर्स रहा, 1975 से लेके 1996 तक। देखिए इसकी स्टार्टिंग होती है 1975 में, जब शेख मुजीबुर रहमान को असैसिनेट किया गया था एक मिलिट्री कूप में, यानी कि तख्ता पलट by military of Bangladesh in 1975। अब टेक ओवर किसने किया उनकी हत्या के बाद? जनरल जियाउर रहमान ने टेक ओवर कर लिया Bangladesh को, वो कि एक लीडिंग फिगर इमर्ज हुए थे। उन, उन्होंने अपने आप को प्रेसिडेंट घोषित कर दिया 1977 में। लेकिन आ, ये मिलिट्री कूप का दौर था, तो जियो जिया थे जो जनरल जियाउर रहमान थे, उनको भी असैसिनेट कर दिया गया 1981 में। ठीक है, आप ये पूरा टाइमलाइन समझें, बहुत क्लियर हो जाएगा। अब ये चूंकि जिया और रहमान प्रेसिडेंट थे, तो उनके साथ जो वाइस प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे अब्दुल सत्तार, तो अब्दुल सत्तार प्रेसिडेंट बन गए क्योंकि जियाउर रहमान को तो असैसिनेट कर दिया गया था। ठीक है, अब जिया जो अब्दुल सत्तार प्रेसिडेंट बने उनको भी हटा दिया गया 1982 में, अगेन मिलिट्री कूप के द्वारा। ठीक है, फाइनली जो मिलिट्री के लेफ्टिनेंट जनरल थे हुसैन मोहम्मद एरशाद, उन्होंने मार्शल लॉ डिक्लेयर कर दिया और खुद को बाद में प्रेसिडेंट भी डिक्लेयर कर दिया 1983 में। ठीक है, अब क्या हुआ, मोहम्मद इरशाद प्रेसिडेंट है और 1983 ईयर है। इसके बाद उन्होंने क्या किया कि उनकी मिलिट्री गवर्नमेंट थी, तो उन्होंने कहा कि इसको डेमोक्रेटिक कैरेक्टर देते हैं, ऐसा लगे कि डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है ये। तो उन्होंने क्या किया, जातीय पार्टी के थ्रू इलेक्शन को कंटेस्ट किया, इलेक्शन को लड़ा और वोट इरेगुलेट इरेगुलरिटी के उन पर एलिगेशंस लगे थे, उन उन पर ये एलिगेशंस लगे थे, उन्होंने फेयर मीन से इलेक्शंस नहीं जीते हैं और उन्होंने बहुत सारी ऐसी टेक्निक से, बहुत सारे ऐसे करप्शन से वो इलेक्शंस को जीत लिया था 1986 को। ठीक है, तो फाइनली जो इरशाद थे वो प्रेसिडेंट बन गए, डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट। पर जैसे कि हमने कहा था कि ये फेयर इलेक्शंस नहीं थे, तो प्रो डेमोक्रेसी से रिलेटेड मूवमेंट स्टार्ट हो गया और इरशाद को फाइनली 1990 में रिजाइन करना पड़ गया। उसके बाद 1991 में फ्री इलेक्शन ऑर्गेनाइज हुए और Bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी एक लीडिंग पार्टी बन के उभरी, जिसमें खालिदा जिया प्राइम मिनिस्टर बनी। ठीक है, और ये इंस्टेबिलिटी, पॉलिटिकल टर्मोइल 1996 तक बना रहा। ठीक है, और भले ही उनकी पार्टी जीत गई थी खालिदा जिया की, लेकिन इंस्टेबिलिटी 96 तक बनी रही। अब आता है फेज शेख हसीना गवर्नमेंट का। शेख हसीना शेख मुजीबुर रहमान, जो हमने बात की थी फादर ऑफ द नेशन है, उनकी बेटी है। Sheikh Hasina is the daughter of Sheikh Mujibur Rahman. तो 1996 में शेख हसीना की अवामी लीग, जो वही पार्टी थी, उसने इलेक्शंस को जीत लिया और इसने जीतने के बाद ये एफर्ट शुरू करना करना शुरू किया कि जिससे कि पूरे कंट्री में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को वापस रीस्टोर किया जा सके। इसमें बहुत सारे इंडिया अचीवमेंट्स हुए, जैसे गंगा water sharing ट्रीटी 1996 की उसको साइन किया गया, चित्तगांव हिल ट्रैक्ट के पीस अकॉर्ड्स थे उनको साइन किया गया। तो जो शेख हसीना की पहली टर्म थी 1996 से 2001 तक इंडिया के लिए बहुत फेवरेबल रही थी। लेकिन अगेन इनकी पॉलिटिकल राइवलरी बढ़ रही थी, वायलेंस बढ़ रहा था, अपोजिशन बढ़ रहा था, ठीक है, बायकाट हो रहे थे। तो स्पेशली जो खालिदा जिया पहले जीती थी और शेख हसीना जो कि अभी जीती, इन दोनों के बीच में राइवलरी, प्रोटेस्ट, अपोजिशन बहुत बढ़ रहा था, यानी अवामी लीग में और बीएनपी यानी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी में यह टसल चल रही थी। Now now we come to the next phase, phase of economic growth and political rivalry, जो कि चला 2001 से 2008 तक। इस फेज में देखो पॉलिटिकल राइवलरी रही, वायलेंस रहा, अपोजिशन का बॉयकॉट भी चलता रहा दोनों के बीच में, ठीक है। 2001 में फिर से खालिदा जिया जीती, उन पर भी आरोप लगे कि वोट रिगिंग की है, उन्होंने वायलेंस किया है, उन्होंने फेयर मीन से नहीं जीता है, लेकिन वो जीत गई 2001 में। लेकिन इस फेज में देखो 2001 से 2008 में इकोनॉमिक ग्रोथ चल रही थी, ठीक है, economic growth Bangladesh overall witness कर रहा था, लेकिन इस गवर्नमेंट पे बीएन जिया लेड बीएनपी गवर्नमेंट पे Bangladesh में जो करंट गवर्नमेंट थी उस पर करप्शन के एलिगेशंस थे, एक्सट्रीमिज्म बढ़ रहा था, तो ये पॉलिटिकल क्राइसिस बढ़ने लगा, ठीक है। अब पॉलिटिकल क्राइसिस बढ़ गया तो 2006 में एकदम इंस्टेबिलिटी आ गई, जिया को हटना पड़ा और उसके बाद केयर टेकर गवर्नमेंट आई 2006 में, जिसमें जिसको लीड किया था फखरुद्दीन अहमद ने। और फखरुद्दीन अहमद ने 2006 से लेके इस केयर टेकर गवर्नमेंट ने 2006 से लेके 2008 तक एंटी करप्शन ड्राइव्स थे उन पर फोकस किया, जिससे कि पॉलिटी और economy है Bangladesh की इसको स्टेबलाइज किया किया जा सके। इसके बाद मेन फेज आता है शेख हसीना का 2008 से 2014 तक। अब 2008 में शेख हसीना ने during this corruption allegation of Khaleda Zia, उनके खिलाफ असंतोष था, तो शेख हसीना को एक लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली। तो उन्होंने बहुत सारे फ्रंट पर काम करना शुरू किया कि एक्सट्रीमिस्ट वायलेंस थे उसको रोकने की कोशिश की, रोहिंग्या refugee क्राइसिस यानी म्यांमार से जो रोहिंग्या रिफ्यूजीज आ रहे थे Bangladesh में उसको एड्रेस करने की कोशिश की। साथ में उन्होंने इंडिया के साथ रीजनल connectivity और इकोनॉमिक ग्रोथ पर फोकस करना शुरू कर दिया, ठीक है। लेकिन देखिए वो एक फेज आता है, एंटी इनकम्बेंसी वाला फेज आता है 2018 के इलेक्शन में, हालांकि वो जीत गई थी पर उन पर इलेक्शन रिगिंग के एलिगेशंस थे, बहुत सारी पॉलिटिकल कंट्रोवर्सीज थी, करप्शंस के भी एलिगेशंस थे, ठीक है। अगर इंडिया और Bangladesh के मैं लिहाज से देखूं, रिलेशन के लिहाज से, तो ये शेख शेख हसीना वाला एरा है दोनों नेशंस के बीच में, it witnessed a new high. इसमें बायलैटरल कॉपरेशन एनहेंस हुए, नेशनल सिक्योरिटी पर फोकस हुआ, दोनों आर्मीज ने मिलकर काम किया, connectivity वाले प्रोजेक्ट्स बहुत आए और इकोनॉमिक कोलैबोरेशन और trade में भी बहुत इंप्रूवमेंट हुआ।
जैसे कि फॉर एग्जांपल जो इन सेफ हेवन्स हैं Bangladesh के, यानी Bangladesh में ऐसी जगह है जहां पे टेररिस्ट आसानी से ऑपरेट करते हैं, उन सेफ हेवन्स को Bangladesh और इंडिया ने मिलके एरेडिकेट किया, यानी एंटी इंडिया टेररिस्ट ग्रुप को एरेडिकेट किया मिलके। इकोनॉमिक, सोशल, कल्चरल टाइज को स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्ग किया गया और इसके साथ साथ दोनों बीचों के बीच, दोनों देशों के बीच में जो फॉरेन डिप्लोमेटिक रिलेशंस थे, trade था, इन्वेस्टमेंट था, वो सारा बढ़ा बढ़ा। ठीक है, so India and Bangladesh relationship was nurtured during the Sheikh Hasina regime. अब देखिए करंट स्टेटस क्या है दोनों देशों के बीच में, वो देख लेते हैं। तो पहला है refugee इन्फ्लक्स, जो कि एक नेगेटिव है क्योंकि हमेशा से इलीगल इमिग्रेशन और माइग्रेशन की समस्या रही है। Bangladesh से इलीगल माइग्रेंट्स इंडिया में एंटर करते रहते हैं, जो जो बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं उसके रिसोर्स और सिक्योरिटी को इम्पेक्ट करते हैं, ओवरऑल इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी को इम्पैक्ट करते हैं। जैसे कि रोहिंग्या रिफ्यूजीज का एंटर कर रहे थे म्यांमार से Bangladesh में होकर। ठीक है, तो इसके लिए इंडिया ने रिस्पॉन्स में क्या किया, एनआरसी लेके आया, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स, जिससे कि इस तरह के माइग्रेशन पे को कर्ब किया जा सके। लेकिन this initiative of India has raised concerns in Bangladesh. ठीक है, तो refugee इन्फ्लक्स से रिलेटेड थोड़े से नेगेटिव है। दूसरा चाइनीज इन्फ्लुएंस की हमने बात कर लेते हैं, जैसे कि Bangladesh बीआरआई में एक्टिव पार्टनर है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में, और बीआरआई में जो infrastructure में चाइना ने कितने फाइनेंस किए हैं प्रोजेक्ट, टेन बिलियन डॉलर से ज़्यादा के। इसके साथ साथ पच्चीस बिलियन डॉलर से ज़्यादा के अदर प्रोजेक्ट्स में भी Bangladesh में इन्वेस्टमेंट है चाइना का। ठीक है, पाकिस्तान के बाद सबसे ज़्यादा हाईएस्ट इन्वेस्टमेंट है साउथ एशियन कंट्रीज में चाइना के। और इसके अलावा मिलिट्री अलाई भी बहुत अच्छा बन के उभरा है Bangladesh चाइना का। रिसेंटली एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज, पहली जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज उन्होंने कंडक्ट की थी 2024 में, जिसका नाम है चाइना Bangladesh गोल्डन फ्रेंडशिप 2024। ठीक है, और ये कहा जा रहा है कि that is based on the United Nations peace keeping anti terrorist operation. ठीक है, अब ये चाइना का इंक्रीजिंग इन्वॉल्वमेंट है Bangladesh के साथ, वो potentially would undermine the regional standing of India. ठीक है, और स्ट्रेटेजिक एस्पिरेशन है रीजनल लीडर बनने के इंडिया के, उनको भी इम्पैक्ट करता है। ठीक है, दूसरा इंस्टेबल नेबरहुड, ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं मतलब क्राइसिस वाले वीडियो में, लेकिन यहाँ पे हम क्विकली देख लेते हैं कि जो Bangladesh की इंस्टेबिलिटी है उससे रेडिकलाइजेशन का खतरा है। दूसरा म्यांमार में भी टर्मोइल चल रहा है, चाइना के साथ भी एलएसी स्टैंड ऑफ चल रहे हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, और पाकिस्तान की बॉर्डर पे तो हमेशा इशू रहते हैं। तो पूरा ओवरऑल जो नेबरहुड है वो थोड़ा सा हॉस्टाइल है, अनस्टेबल है। ये कंसर्न अगर हम defense और security से रिलेटेड देखें दोनों के बीच में रिलेशनशिप, तो यहाँ पे कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं दोनों। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पांच जो इंडियन स्टेट्स हैं वो Bangladesh की बॉर्डर टच करते हैं। जो ओवरऑल बॉर्डर होती है वो है फोर थाउजेंड नाइंटी 6.7 किलोमीटर, ठीक है। लॉन्गेस्ट लैंड बाउंड्री है जो इंडिया शेयर करता है अपने किसी नेबर के साथ, ठीक है। और जो पांच स्टेट हैं वो कौन से हैं? आसाम, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, मेघालय एंड त्रिपुरा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पॉजिटिव डेवलपमेंट ये है कि दोनों ही कंट्री बॉर्डर फेंसिंग पे फोकस कर रही हैं इलीगल माइग्रेशन को रोकने के लिए। दूसरा, बाउंड्री पिलर्स का ज्वाइंट इंस्पेक्शन हो रहा है, ज्वाइंट बाउंड्री डिमार्केशन की बात हो रही है, इसमें रिवराइन बाउंड्रीज भी इंक्लूडेड है, ठीक है, land and river boundaries. Bilateral mechanism है दोनों के बीच में इश्यूज को रिजोल्व करने के लिए, जैसे कि डीजी लेवल की टॉक्स हैं between border guarding forces, DG level talks between the nodal drug control agencies, ठीक है, रेगुलरली हेल्ड की जाती हैं, रेगुलरली रखी जाती हैं इस तरह की talks and meetings to discuss and exchange information and to ensure the better coordination. इसके साथ साथ आर्मी भी इन्वॉल्व है जॉइंट एक्सरसाइज में, जैसे कि एक्सरसाइज संप्रति आर्मी का, एक्सरसाइज बोंगो सागर है नेवी के लिए, ठीक है। तो ओवरऑल देखें जो इंडिया का नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वो इंसर्जी मूवमेंट से आ, हमेशा अफेक्टेड रहा है, ठीक है, जिसमें मोस्टली Bangladesh के सेफ हेवन से anti terrorist anti India terrorist operation operate किए जाते हैं, जिसमें अभी तक शेख हसीना गवर्नमेंट के साथ काफी पॉजिटिव डेवलपमेंट रहे हैं, उनको इरेडिकेट करने पर काम हुआ है टेररिस्ट के सेफ हेवन्स हैं Bangladesh में उनको। लेकिन अगर इंस्टेबल हुआ तो इसमें प्रॉब्लम है। So ensuring stability in Bangladesh is crucial for India's national security, ठीक है। तो पॉलिटिकल टर्मोइल और उस तरह की वायलेंस होगा अगर रहेगा ये, that would potentially spill over into the north eastern region to make that unstable, ठीक है। तो स्टेबिलिटी इसलिए जरूरी है, ठीक है। Now come to the drug smuggling, human trafficking and fake currency part. देखिए, there has been many incidences of cross-border drug smuggling and human trafficking, especially children and women. They are trafficked various animal and bird species or poached and traded through through these borders, ठीक है। और जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है एनसीबी की लेटेस्ट एनुअल रिपोर्ट को अगर हम देखें तो उसमें यह कहा गया है कि drug trafficking through sea routes in the Arabian and Bay of Bengal, they are estimated to be around 70% of the total illegal drugs smuggled into India, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रूट है। तो यहाँ पे अनस्टेबल है तो यहाँ पे एक ड्रग्स स्मगलिंग के लिए उनके लिए एक फेवरेबल कंडीशंस है स्मगलर्स के लिए, ट्रैफिकर्स के लिए, और करेंसी नोट्स भी लाना आसान हो जाएगा, गोल्ड की स्मगलिंग भी आसान हो जाएगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं रिलेशनशिप economy, इन्वेस्टमेंट और trade को लेके। अभी तक शेख हसीना गवर्नमेंट में ये पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं। फॉर एग्जांपल दोनों के इंडिया के स्पेशली इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं Bangladesh को लेके बहुत सिग्निफिकेंट है, ठीक है, क्योंकि देखिए इंडिया के ट्रेड रिलेशनशिप Bangladesh के साथ लगातार बढ़ रहे हैं, इन्वेस्टमेंट भी बढ़ रहा है, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल Bangladesh साउथ एशिया में इंडिया का सबसे बड़ा trade पार्टनर बन के उभरा है, जिसमें अभी करंट अगर मैं देखूं 2023-24 में फाइनेंशियल ईयर में वो बायलैटरल trade का फिगर क्या है, 13 बिलियन डॉलर। और इसमें से की एक्सपोर्ट अगर मैं बात करूं इंडिया से, तो इसमें की एक्सपोर्ट में कॉटन, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, सीरियल्स, ये की एक्सपोर्ट है। और दूसरी तरफ देखा जाए जैसे इंडिया का एक्सपोर्ट देखें स्पेशली कॉटन का, तो कॉटन का जो एक्सपोर्ट है वो that is around 35% of India total cotton export, यानी कि एक तिहाई से ज़्यादा इंडिया का कॉटन Bangladesh में ही जाता है। और इंडिया से इंपोर्ट क्या होता है, रेडीमेड गारमेंट्स। Bangladesh बहुत बड़ी डेस्टिनेशन है रेडीमेड गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग की। तो वहां से लगभग जैसे फिस्कल ईयर 24 की मैं बात करूं तो 391 मिलियन डॉलर के रेडीमेड गारमेंट्स इंपोर्ट किए इंडिया ने। इसी तरह से Bangladesh का भी चाइना के बाद India second biggest trade partner है साउथ एशिया में, ठीक है, जिसके एक्सपोर्ट है around 2 billion US dollar Indian market में। इसके साथ साथ देखिए इंडिया और Bangladesh South Asian free trade area को फॉलो करते हैं, साफ्टा के अंडर है 2012 से। इसमें क्या है कि जो Bangladesh को ड्यूटी फ्री कोटा एक्सेस दिया गया है सभी टैरिफ लाइंस पे, यानी कि हर प्रोडक्ट में उसको ड्यूटी फ्री कोटा एक्सेस दिया गया है, ठीक है, इंडिया में अपने प्रोडक्ट भेजने के लिए। लेकिन दो प्रोडक्ट के एक्सेप्शन हैं, उनको आप याद रखेंगे, और वो एक्सेप्शन है टोबैको और अल्कोहल। इसके साथ साथ जो कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट है, सीईपी है, ये एक trade एग्रीमेंट है, डिटेल में इसका एक वीडियो बना देंगे, जल्दी आपको मिल जाएगा, ठीक है, लेटर फेज में। पर अभी आप ये समझो कि ये एक trade एग्रीमेंट है जो कि trade को फैसिलिटेट करने के लिए है, ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज का मल्टीलेटरल एग्रीमेंट। तो दोनों कंट्री इंडिया और Bangladesh ने ये ज्वाइन नहीं किया, लेकिन 2022 में India Bangladesh दोनों ने ये डिसाइड किया कि वो एक फिजिबिलिटी स्टडी करेंगे कि इसको ज्वाइन करें या नहीं करें। सिंपल अगर समझें फिजिबिलिटी स्टडी को, इसका मतलब है कि they would analyse the cost benefit, कि इसको ज्वाइन करने के क्या कॉस्ट होंगे, क्या बेनिफिट होंगे और क्या हमें ज्वाइन करना चाहिए नहीं, ठीक है। इसके साथ साथ देखिए Bangladesh 2026 में उसको अभी तक समझा जाता है लीस्ट डेवलप्ड कंट्री, लेकिन 2026 में उससे ये स्टेटस छिन जाएगा। अब जैसे ही एलडीसी स्टेटस Bangladesh पे से चला गया तो Bangladesh would lose its duty free and quota free market access in India, जो अब तक मिलता रहा है उसको। तो इसलिए Bangladesh और इंडिया दोनों डिस्कशंस में है कि उन दोनों कंट्रीज के बीच में बाईलेटरल फ्री trade एग्रीमेंट एक साइन किया जाए, जिससे कि Bangladesh को ड्यूटी फ्री और quota free trade facilities India से मिलती रहे। तो वो अभी भी फाइनल नहीं हुआ है। अब देखिए अगर इंस्टेबल होता है ये रीजन तो इन सब चीज़ों पर तो फर्क तो पड़ेगा ही, लेकिन साथ में देखिए इंडिया की एक कंसर्न और है कि एक और मल्टीलेटरल trade एग्रीमेंट है रीजनल कंप्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, जिसको मेन जिसका जो है ना फाउंडर कह लो या फिर जो मेन कंट्री है इस पार्टनरशिप में वो है चाइना। तो इस रीजनल कंप्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप को ज्वाइन किया है Bangladesh ने, जबकि इंडिया ने नहीं किया है। तो जो ड्यूअल अप्रोच है अप्रोच है Bangladesh की कि एक तरफ तो वो इंडिया के साथ फ्री trade एग्रीमेंट करना चाह रहा है, दूसरी तरफ जो चाइना बैक्ड आरसीईपी है उसको ज्वाइन कर रखा है उसने, तो ये इंडिया के लिए कंसर्न रेज करती है। ठीक है, ये हो गया। अब हम connectivity और infrastructure की बात कर लेते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की जो connectivity है वो हेवीली रिलाई करती है उस infrastructure पे, उस connectivity पे जो Bangladesh से होकर गुजरती है, क्योंकि इंडिया और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट एक चिकन कॉरिडोर से जुड़े हुए हैं जो बहुत ही नैरो है। तो Bangladesh बहुत ही सिग्निफिकेंट कंट्री है connectivity को इंश्योर करने में। ठीक है, और ट्रांजिट एग्रीमेंट और infrastructure प्रोजेक्ट्स को अभी तक Bangladesh ने सपोर्ट किया है, जिससे कि इंडियन गुड्स का trade और इंडियन पीपल का मूवमेंट फैसिलिटेट हो सके। तो दोनों देश एग्री कर सके हैं अभी तक, लेकिन अगर डिसरप्शन होता है Bangladesh में तो इन वाइटल कनेक्शन को बहुत नुकसान पहुंचेगा। तो अभी तक क्या क्या हुआ है वो देख लेते हैं। इंडिया ने 8 बिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट इशू की है 2016 से। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या है कि इंडिया ने कहा है कि हम आपको 8 बिलियन यूएस डॉलर का लोन देंगे और इसमें से ऐसा नहीं है आपको पूरा ही एक साथ लेना है, जब आपको जरूरत पड़े आप ले सकते हो टोटल 8 बिलियन। कभी आपको 100 मिलियन की जरूरत पड़ी है वो ले लो। तो overall over the period of time you can take 8 billion US dollar. ठीक है, infrastructure प्रोजेक्ट्स प्रोजेक्ट्स के लिए मेनली, जैसे कि road, rail, shipping, port infrastructure. ठीक है, इंडिया और Bangladesh ने 2023 में अखाउरा अगरतला रेल लिंक को इनॉग्रेट किया था। ठीक है, जो कि Bangladesh और नॉर्थ ईस्ट को जोड़ेगा, स्पेशली त्रिपुरा को और Bangladesh से जोड़ेगा। और ये अगरतला जो आप देख रहे हैं, अगरतला अखुआरा जो रेल लिंक है, ये पहला रेलवे प्रोजेक्ट है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और Bangladesh के बीच में। ठीक है, इसके अलावा देखिए बहुत सारी और रेलवे लाइंस हैं, जैसे अगरतला अखुआरा तो हमने बात कर ली, इसके अलावा हल्दीबाड़ी इंडिया और चिलाहाती Bangladesh है, इसके अलावा पेट्रापोल एंड बीनापोल है। तो कौन सा किसमें, या आप एक बार पॉज करके देख लें, ये इंपॉर्टेंट है, prelims के लिए हाईलाइटेड है। इसके अलावा बहुत सारी रेलवे लाइंस हैं जो कि इंडिया और Bangladesh को कनेक्ट करती हैं, जैसे Maitri express, Bandhan express, Mitali express है। मैत्री कोलकाता ढाका को, जबकि बंधन एक्सप्रेस कोलकाता खुलना को। ठीक है, जो ढाका खुलना है वो Bangladesh में है और न्यू जलपाईगुड़ी कोलकाता है वो है इंडिया में। मिताली एक्सप्रेस न्यू जलपाईगुड़ी और ढाका को कनेक्ट करती है। इसके साथ साथ पोर्ट्स पर भी बात हो रही है। Khulna Mongla port rail line को भी इनॉग्रेट किया गया है। अब ये जो लिंक है खुलना मोंगला पोर्ट लाइन है, उससे क्या इंडिया पे इंपैक्ट पड़ेगा कि इंडिया को जो चट्टोग्राम और मोंगला पोर्ट हैं उनको डायरेक्ट एक्सेस मिल जाएगा इस रेल लाइन के थ्रू। ठीक है, जिससे वो Bangladesh में बहुत आसानी से अपने कार्गो का मूवमेंट कर सकता है। इसके साथ साथ there is a protocol related to the inland water base trade and transit. ठीक है, अब इससे क्या होगा, जो कि ऑपरेशनल है 1972 से, इस प्रोटोकॉल का पर्पज यही था कि वो ट्रांजिट को और trade को फैसिलिटेट करे। ठीक है, ये हमने देख लिया। अब देखिए India is also focusing on Matarbari port जो कि त्रिपुरा से 100 किलोमीटर दूर है और it is being built by the Bangladesh. अब ये पोर्ट जब बनके तैयार हो जाएगा, this will create a vital industrial corridor which will connect Dhaka and north east India. ठीक है, along with that there are various BIMSTEC master plans for transport connectivity. They are focusing on the connecting major transport project in the BIMSTEC country, that is जैसे कि India, Bangladesh, म्यांमार, थाईलैंड। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि एक शिपिंग नेटवर्क है वो एस्टेब्लिश होगा। ठीक है, अब ये हमने बात कर ली थी ओवरऑल connectivity एंड infrastructure की। ठीक है, अब next let's move to the other issue जो कि है रिलीजियस माइनॉरिटी वाला इशू, हिंदू माइनॉरिटी का इशू की। ओवरऑल हिंदूज हैं वो ओनली 8% है टोटल कंट्री के पॉपुलेशन में। तो जब कभी भी इंस्टेबिलिटी होती है, जब कभी भी पॉलिटिकल क्राइसिस होगा इस कंट्री में, तो ये फियर्स हैं कि उन हिंदू कम्युनिटी पे वायलेंस बढ़ जाएगा। ठीक है, जैसा कि अभी आ, होने की रिपोर्ट्स आ रही हैं। ठीक है, now let's move to the border land land border issues. ये भी एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है कि शेख हसीना के टेन्योर में लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट फाइनलाइज हुआ था 2015 में, 2015 में, जो बहुत टाइम से पेंडिंग स्टैंडिंग बॉर्डर डिस्प्यूट था उसको रिजॉल्व कर लिया गया, जिससे बायलैटरल रिलेशनशिप इंप्रूव हुए। इसमें क्या हुआ था कि इंडिया और Bangladesh में एनक्लेव्स थे, छोटे छोटे लैंड पॉकेट्स थे। जैसे इंडिया में कुछ ऐसे लैंड पॉकेट्स थे जो Bangladesh को बिलोंग करते थे और Bangladesh में कुछ ऐसे एनक्लेव्स यानी लैंड पैकेट्स थे जो इंडिया को बिलोंग करती थी। तो यहाँ पे उन्होंने ट्रांसफर कर दिया जिससे कि बाउंड्री डेमार्केशन प्रॉपर हो सके। इसमें क्या हुआ कि 111 ऐसे एनक्लेव्स थे जो जिनका एरिया था टोटल 17,160 एकड़, उनको इंडिया ने Bangladesh को ट्रांसफर कर दिया और इंडिया को 51 एनक्लेव्स मिले Bangladesh से जिनका टोटल एरिया था 7,110 एकड़। ठीक है, तो दोनों कंट्री ने मैरीटाइम डिस्प्यूट्स थे जो टेरिटोरियल वाटर्स को लेके उसको भी रिजॉल्व किया काफी जगह पे। ठीक है, तो ये land border disputes की बात करते हैं। Now let's understand the energy. ये भी पॉजिटिव डेवलपमेंट है, यानी Bangladesh तकरीबन 2000 मेगावाट इंपोर्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी इंडिया से। ठीक है, अब इसमें और डेवलपमेंट देखें कि 2018 में रशिया, Bangladesh और इंडिया ने एक मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन साइन किया था। उस मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन का पर्पस क्या था कि जो Rooppur nuclear power plant project है उसको इंप्लीमेंट किया जा सके। ये Rooppur power nuclear power plant project है वो Bangladesh का पहला न्यूक्लियर पावर रिएक्टर होगा। ठीक है, energy में देखें तो इसके साथ साथ India Bangladesh के बीच में एक फ्रेंडशिप पाइपलाइन भी है जो कि हाई स्पीड डीजल को इंडिया से Bangladesh तक कैरी करती है। ये India Bangladesh friendship pipeline inaugurate हुई थी मार्च 2023 में।
ठीक है, अब बात करते हैं वाटर डेवलपमेंट, water sharing पे। इसमें मिक्स्ड डेवलपमेंट है। यहाँ पे मैंने एक आपको मैप के थ्रू समझाने की कोशिश कर रखी है कि कौन सी रिवर कौन सी है। देखिए यहाँ पे आप देखिए, पहले यहाँ देख लेते हैं कि ये बराक रिवर है, ठीक है। बराक रिवर ऐसे आती है यहाँ से और यहाँ पर दो चैनल में बाइफर्केट हो जाती है, यानी कि ये डिस्ट्रीब्यूटरीज हैं, ठीक है। ट्रिब्यूटरीज का मतलब होता है मेन रिवर में कोई पानी आके मिल रहा है, एक स्ट्रीम आके मिल रही है, उसको कहते हैं ट्रिब्यूटरीज, यानी ट्रिब्यूट कर रही हैं वाटर चैनल में, उस रिवर में। और डिस्ट्रीब्यूटरीज होती है कि एग्जिस्टिंग जो मेन रिवर है उससे एक नई स्ट्रीम निकल के कहीं और चली जा रही है, यानी कि जो मेन रिवर के वाटर को दूसरी जगह डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, वो होती है डिस्ट्रीब्यूटरीज। तो बराक रिवर यहाँ के बाइफर्केट होती है एक सुरमा में और कुशियारा में, ठीक है। तो ये बराक रिवर की डिस्ट्रीब्यूटरीज हैं, ठीक है। अब देखो क्या होता है, India Bangladesh में 54 कॉमन रिवर्स हैं, लेकिन वो दो ट्रीटीज साइन हुई हैं अभी तक, गंगा वाटर ट्रीटी, ठीक है, और दूसरा है गंगा को Bangladesh में पद्मा के नाम से भी जानते हैं ये, ठीक है, ये वाली पद्मा, जहाँ गंगा की आने वाली ये और जमुना मिल जाती है, इसको गंगा या पद्मा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो गंगा वाटर ट्रीटी 1996 की साइन हो चुकी है। एक कुशियारा रिवर ट्रीटी, कुशियारा के बारे में हम बात कर लेते हैं कि कुशियारा देखिए ये बराक रिवर की डिस्ट्रीब्यूटरीज है और बराक रिवर सुरमा और कुशियारा में बाइफर्केट होती है यहाँ पे, ठीक है। और दूसरा, लेकिन अभी बहुत सारे इश्यूज पेंडिंग है, जैसे तीस्ता रिवर पे अभी तक प्रॉपर फाइनलाइजेशन नहीं हुआ है, ठीक है, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन को इंश्योर नहीं किया गया है। तो तीस्ता और फैनी में इन रिवर्स में भी डिस्प्यूट है। अब तीस्ता रिवर को देख लो, देखो ये वाली तीस्ता रिवर है, ठीक है। अब हम बात करते हैं थोड़े से इसमें देखते हैं तीस्ता बैंक है क्या। अब देखिए यहाँ पे जो ब्रह्मपुत्र है, जिसको जमुना के नाम से भी जाना जाता है Bangladesh में, तो ब्रह्मपुत्र की एक राइट ट्रिब्यूटरीज है। अब राइट और लेफ्ट कैसे डिसाइड करते हैं कि जिस तरफ जो रिवर फ्लो कर रही होती है उसकी तरफ आप मुंह करके खड़े होंगे तो आपके राइट हैंड में राइट ट्रिब्यूटरीज और लेफ्ट में लेफ्ट ट्रिब्यूटरी। तो देखिए इसकी डायरेक्शन देखिए ब्रह्मपुत्र जमुना की ये वाली है, तो यहाँ से इधर की आप मुंह करके खड़े होंगे तो इधर आपका राइट हो गया, ये लेफ्ट हो गया। तो राइट ट्रिब्यूटरी यानी राइट से आ रही है, ट्रिब्यूट कर रही है, इसमें पानी लेके आ रही है, तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है तीस्ता किसकी, ब्रह्मपुत्र की। और ये ओरिजिनेट कहाँ होती है, चुनतांग में, जो हिमालय के पास में सिक्किम में है, ठीक है। सिक्किम से फिर वेस्ट बंगाल में आती है, फाइनली Bangladesh में एंटर करती है, ठीक है। तो ये water sharing के बारे में हमने देख लिया। और फॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेटिक रिलेशन इनके अच्छे हैं, क्योंकि देखो रिसेंटली इंडिया ने इनवाइट किया था जी ट्वेंटी समिट में Bangladesh को, और मोदी की थर्ड टर्म में फर्स्ट फॉरेन डिग्नेटरी जिसको इनवाइट किया गया वो थी हसीना। हसीना ने विजिट किया था, शेख हसीना ने दिल्ली को, ठीक है। तो इसका मतलब है दोनों के बीच में अभी तक close diplomatic and economic ties हैं। अब way forward में क्या बात कर सकते हैं कि way forward में देखिए ये सारी diplomatic engagement, regional security, border security, public perception को इंप्रूव करना, ह्यूमैनिटेरियन डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्स पर ध्यान देना, ये सारी चीज़ें इंक्लूड की जा सकती हैं, जिससे दोनों के बीच में इंश्योर हो कि रिलेशंस अच्छे रहें। Way forward उसमें देखिए अब डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट की बात की जा सकती है। डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट मतलब कि जो एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप है उसको मेंटेन करना और जो नई रिलेशनशिप है ढाका के साथ उसको बिल्ड करना, यानी कि लाइजनिंग, जिससे नई गवर्नमेंट एलियनेट ना हो जाए इंडिया से, ठीक है। तो अगर थोड़े से डिप्लोमेटिकली एंगेजमेंट बढ़ाई जाए तो this will help India to manage the crisis and this will also help in fostering a peaceful resolution, ठीक है। दूसरा है रीजनल स्टेबिलिटी। तो जैसे हमने बात की थी कि अनस्टेबल नेबरहुड है, तो हमको रीजनल स्टेबिलिटी पे भी ध्यान देना होगा। So both country must work towards ensuring that the political transition in Bangladesh does not lead to the more regional instability. तो इसके लिए दोनों कंट्रीज को कोलैबोरेटिव एफर्ट्स डालने पड़ेंगे जो सिक्योरिटी को एड्रेस करें, इकोनॉमिक कंसर्न्स को एड्रेस करें, connectivity को एड्रेस करें, ओवरऑल रिलेशनशिप को एड्रेस करें, ठीक है। दूसरी बॉर्डर सिक्योरिटी, यहाँ पे हम दो बात कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में। तो शॉर्ट टर्म में देखें तो बॉर्डर को मॉनिटर करना, उसकी बॉर्डर सिक्योरिटी को टाइटन करना, जिससे क्या है कि जो एक्सट्रीमिस्ट या टेररिस्ट के पोटेंशियल मूवमेंट है उससे रिलेटेड लूपहोल्स को फिल कर सकें, वो मूवमेंट को ना हो पाए, ठीक है, और इलीगल इमिग्रेंट्स हैं इंडियन टेरिटरीज में ना आ पाए, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म में ये कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म में क्या कर सकते हैं कि देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डाटा एनालिटिक्स की हेल्प से स्मार्ट स्मार्ट बॉर्डर सॉल्यूशंस को लेके आया जाए, उसको इंप्लीमेंट किया जाए, जिससे क्या हो कि क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट्स को स्ट्रीमलाइन किया जा सके, जिससे सिक्योरिटी और एफिशिएंसी इंश्योर की जा सके। इसके साथ साथ देखिए पब्लिक परसेप्शंस पे भी ध्यान देना होगा कि इंडिया का जो भी रिस्पॉन्स होगा वो शेप करेगा बांग्लादेश की पॉपुलेशन के रिस्पॉन्स को, उस बांग्लादेशी पॉपुलेशन में इंडिया की इमेज कैसी हो उसको इंश्योर करेगा। तो यहाँ पे जो इंडिया का जो रिस्पॉन्स हो उसको बैलेंस करना पड़ेगा कि किस तरह से वो रिस्पॉन्ड करता है इस क्राइसिस में, जिससे कि उसके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट भी बने रहें और एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस फॉलो कर रहा है, ये इमेज ये मैसेज भी कन्वे हो लोगों की तरफ। तो पब्लिक परसेप्शन को मैनेज करना है। दूसरा ह्यूमैनिटेरियन और डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्स पर ध्यान देना पड़ेगा, जैसे हिंदू माइनॉरिटी क्राइसिस की मैंने बात की, दूसरी बात human trafficking की भी बात की है, drug smuggling की भी बात की है, तो इन चीज़ों को भी इंडिया को साथ में लेके चलना पड़ेगा। तो आज के लिए India Bangladesh relation को हमने बहुत अच्छे से कवर कर लिया। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much for being with the cafeIAS.